ये है देश का भविष्य। ये पहली बार देने वाले हैं वोट।
एक भी वोट जो अभी कास्ट करते हैं या और भी जो लोग कास्ट कर से, करते हैं, वो ये तय करेगा कि भारत का फ्यूचर क्या होगा।
ये पॉलिसी बनाएँगे, देश चमकाएँगे।
पॉलिसीज़ काफ़ी आई है और काफ़ी काम भी हुआ है, लेकिन इम्प्लीमेंटेशंस में इश्यूज ऑब्वियसली आए हैं क्योंकि हमारी पॉपुलेशन बहुत बड़ी है इस देश की, तो इम्प्लीमेंटेशन में आते हैं इशू।
ये बनाएँगे श्रेष्ठ भारत।
वो जो यंग तबका है वो क्या सोच रहा है?
श्रेष्ठ भारत की बात युवाओं के साथ।
नमस्कार, श्रेष्ठ भारत में आप सभी का स्वागत है। मैं हूं आपके साथ गुलविश। बहुत ज़रूरी दिन आने वाला है। जी हाँ, लोकसभा चुनाव अब कभी भी होने वाले हैं, कभी भी तारीख आ जाएगी और ऐसे में बहुत बड़ी अहम चीज़ जो कि होगी वो है मतदान। इम्पोर्टेंस बहुत है वोट देने की और ऐसे में अगर 2019 की बात करूँ मैं लोकसभा चुनाव की, तो 90 करोड़ मतदाताओं ने वोट किया था, जिसमें से डेढ़ करोड़ वो वोटर्स थे जिन्होंने फर्स्ट टाइम वोट किया था, यानी कि फर्स्ट टाइम वोटर्स और जिनकी उम्र 18 से 19 साल के बीच थी। तो ये बहुत इम्पॉर्टेंट है कि जो फर्स्ट टाइम वोट करते हैं वो कितने एक्साइटेड हैं, क्या सोचते हैं पॉलिसी को लेकर, क्या वो समझते हैं राजनीति को लेकर, वो जो यंग तबका है वो क्या सोच रहा है, ये जानने के लिए मैं यहाँ मौजूद हूँ एमिटी यूनिवर्सिटी में। और चलिए, बहुत सारे स्टूडेंट्स मेरे साथ मौजूद हैं, बहुत एक्साइटेड हैं बात करने के लिए। सीधे उनका रुख करेंगे, उनसे हम बात करेंगे। चलिए, पहले मैं आपसे जानना चाहूँगी कि आप समझते हैं आ, कि वोटिंग की इम्पोर्टेंस क्या है?
जी हाँ, बिल्कुल। वोटिंग की इम्पोर्टेंस इस सेंस में है कि हम एक भी वोट जो अभी कास्ट करते हैं या और भी जो लोग कास्ट कर से करते हैं, वो ये तय करेगा कि भारत का फ्यूचर क्या होगा, प्लस कौन लोग वो होंगे जो उस भारत को उस फ्यूचर तक लेकर जाएंगे और किन पॉलिसी उसके तहत वो लेकर जाएंगे, वो सभी वो एक वोट हमारा वो तय करता है।
आप, आपका नाम क्या है?
मेरा नाम शिवांग दीक्षित है।
शिवांग, पॉलिसीज़ की आप बात कर रहे हो तो पॉलिसीज़, किन पॉलिसीज़ को लेकर या किन मुद्दों को लेकर आप वोट करने वाले हो? क्या इतनी आप समझ पा रहे हो इन सब चीज़ों को?
आप जितनी मेरी लिमिटेड नॉलेज है उसमें मैं आपको बताना चाहूँगा कि जैसे मेक इन इंडिया एक बहुत अच्छी पॉलिसी है जो कि आगे लेकर जाएगी हमारे भारत को, क्योंकि इम्पोर्ट में जो प्रॉब्लम्स आती हैं प्लस इम्पोर्ट का जो खर्चा बढ़ता है उससे हम लोग को काफ़ी हद तक उससे निजात मिलेगी। दूसरी बात हो गई कि जो टॉयलेट्स और जो घर, हर घर नल की जो सुविधा है, जैसे कि पानी पहुंचेगा, प्लस टॉयलेट्स हैं, प्लस जो घर बनवाए गए हैं आवासीय, चाहे वो ग्रामीण आवासीय योजना हो या शहरी आवासीय योजना हो, उनके तहत फिर इससे फिर आपका ये बात लिंक हो जाती है कि जो स्त्रियों का सम्मान है कि उनको खुले में अगर शौच के लिए जाना पड़ता था तो उसमें कई सारी दिक्कतें होती थी, उससे निजात।
बिल्कुल, तो यहाँ पर देखिए कि कितनी अच्छे ये बातें ये कर रहे हैं, जो जो परेशानियां हैं उनको ये स्टूडेंट्स समझ रहे हैं और यही हम बात करने आए हैं यहाँ पर इन स्टूडेंट्स से। आपका नाम क्या है?
मेरा नाम खुशबू राजदान है।
तो खुशबू, इस बार आप वोट करोगे? How excited you are?
Well well, पहली बार वोटिंग हो रही है तो ऑब्वियसली उत्साह भी बहुत ज़्यादा है। ये वोट बहुत इम्पोर्टेंट होगा दुनिया में, भारत में, दुनिया में बहुत ज़्यादा, क्योंकि हर वोट मायने रखता है in the grand scheme of things.
ये आपके लिए कितना इम्पोर्टेंट है?
हर एक वोट, हर एक पॉलिसी देश का भविष्य है और इंडिया को सबसे बड़ी डेमोक्रेसी माना जाता है दुनिया में। तो ये बहुत इम्पोर्टेंट है कि हम इसका रिस्पेक्ट करें और इसे मायने दें अपनी ज़िंदगी में। और इवन भारत के लिए नहीं, पूरे पूरे देश में और विदेश में भी ये बहुत इम्पोर्टेंट है, क्योंकि 2024 में 50 मोर देन 50 कंट्रीज़ में Election होने वाले हैं, तो ये हिस्टोरिकली भी बहुत इम्पोर्टेंट साल होना होने वाला है।
चलिए, अच्छा एक बात बताइए कि जिस हिसाब से आप लोग बात कर रहे हो पॉलिसीज़ को लेके, सबको लेकर, तो जाहिर सी बात है ऐसा तो नहीं होगा ना कि मम्मी डैडी बोले कि इनको वोट करके आ जाओ, वैसा तो नहीं करोगे?
नहीं, नहीं।
या क्या सोच क्या क्या सोच के वोट करोगे?
वो प्रधानमंत्री ने भी हमें बताया था कि अवेयर किया था कि इतनी सारी पॉलिसीज़ आ रही हैं। मेरे हिसाब से सबसे इम्पोर्टेंट पॉलिसीज़ एजुकेशन को लेके होती हैं।
तो तुम अपनी सोच समझ के और उससे वोट करोगे, किसी के कहने पे नहीं करोगे? क्योंकि
ऑब्वियसली, क्योंकि जो भी है ये हमारा भी फ्यूचर है, तो अगर आपको इस फ्यूचर में अपना से चाहिए तो आपको अपने थॉट से वोट करना चाहिए।
चलिए, बहुत ही बेहतरीन ये बातें यहाँ पर हो रही हैं। हमारे साथ एक और स्टूडेंट मौजूद हैं, आपका नाम?
त्रिधा।
अच्छा त्रिधा, एक बात बताइए आप कि आ, आप क्योंकि हम बात कर रहे हैं डिजिटल वर्ल्ड है, हर चीज़ डिजिटल है आजकल, तो ऐसे में क्या आपको पता है कि आ, आ, किस तरीके से सोशल फोरम के माध्यम से पार्टीज़ जो यंग मतदाता हैं उनकी तरफ जा रही हैं, उनको अट्रैक्ट कर रही हैं, उनको बता रही हैं कि वो क्या चाहते हैं, क्या करेंगे?
जी, एज अ यंगस्टर मुझे भी सोशल मीडिया, ऑल ऑफ हम जितने भी हैं सोशल मीडिया पे हम सबसे ज़्यादा एक्टिव रहते हैं and they are trying to reach us. हमारी तरह हमारे हमें अपनी पॉलिटीज़ पॉलिसीज़ बताने के लिए, अपनी क्वालिटीज़ बताने के लिए सोशल मीडिया का एक्सट्रीम यूज़ करते हैं, which is एक बहुत अच्छी एक वो
अभी हाल फिलहाल में कुछ हुआ था कि आपको पता है? अभी हम जो अभी बात हो रही थी उसके बारे में, जो डिजिटल फोरम पे प्रधानमंत्री ने बात की थी बहुत सारे स्टूडेंट्स से।
रिगार्डिंग नवो मतदाता जो उन्होंने आके एड्रेस किया था, हम जो न्यू यंगस्टर्स हैं जो अभी वोट देने जाएंगे उन सबको अपनी स्कीम्स बताई थी, उनको बताया भी कि कितना ज़रूरी है हमारा एक एक वोट। जैसे अभी मेरे भी क्लासमेट्स, मेरे फ्रेंड्स ने अभी आपको बताया एंड उन्होंने भी इस चीज़ को सबके आगे रखा ताकि हम जितने भी हैं यंगस्टर्स ज़्यादा से ज़्यादा आएँ, आगे बढ़ें और वोट दें अपना।
बिल्कुल, तो यहाँ पर जो ये सारे जो फर्स्ट टाइम वोटर्स हैं बहुत सजग हैं अपने अपनी सोच को लेकर कि कहाँ कहाँ किन किन मुद्दों पर वो वोट करने वाले हैं। चलिए और स्टूडेंट से बात करेंगे। आप बताइए, आपका नाम क्या है?
Uh, मेरा नाम महक है।
अच्छा महक, आप बताइए कि आप क्या सोच के वोट करेंगी, आपके लिए सबसे इम्पोर्टेंट क्या है जिसको सोच के आप वोट करने वाली हैं इस बार?
First thing as a student तो पहला मेरा वही होगा कि I think of it as my future, मैं अपने फ्यूचर पे फोकस करूं और मैं जो पढ़ रही हूँ उस पर फोकस करूं। uh, मैं बायोटेक की हूँ तो मैं उस पर फोकस करूँगी कि बायोटेक सेक्टर में कितना मतलब कौन सी पार्टी या कौन से फ्यूचर लीडिंग Election में जो जीतेगा वो उतना कितना प्रमोट करेगा बायोटेक को, एग्जैक्टली कितने फंड्स देगा या क्या पॉलिसीज़ बनाएगा हमारी एजुकेशन के लिए। एक्सेप्ट that अगर हम बाहर देखें तो हम अपने इंफ्रास्ट्रक्चर पे फोकस कर सकते हैं कि हमारी in the current like in current government ने, जिस भी गवर्नमेंट ने क्या काम किया है हमारे लिए, हमारे इंफ्रास्ट्रक्चर पे या हमारे लाइक इन्वायरमेंट पे, जिस भी चीज़ में जो जो किया है अभी गवर्नमेंट्स ने, उस पर फोकस करके ही हम वोट करेंगे।
तो आपको आपके आपके लिहाज से अभी काम हुआ है उसमें?
पॉलिसीज़ काफ़ी आई है और काफ़ी काम भी हुआ है, लेकिन इम्प्लीमेंटेशंस में इश्यूज ऑब्वियसली आए हैं क्योंकि हमारे पॉपुलेशन बहुत बड़ी है इस देश की, तो इम्प्लीमेंटेशन में आते हैं इश्यूज आएंगे तो यही है कि उन्हें इम्प्लीमेंटेशंस को थोड़ा बेहतर किया जाए एंड पॉलिसीज़ को और थोड़ा स्ट्रिक्टली इम्प्लीमेंट किया जाए।
बिल्कुल, तो यहाँ पर ये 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 जो स्टूडेंट्स हैं ये समझ रहे हैं कि इम्प्लीमेंटेशन को लेकर कई चीज़ें और होनी है जिसका वो इंतज़ार कर रहे हैं। चलिए आप बताइए, आपका नाम क्या है?
आ, मेरा नाम गुलविंदर है।
गुलविंदर, मैं आपसे जानना चाहूँगी आप क्या सोच के वोट करना चाह रहे हैं, क्या कौन से मुद्दे हैं जो आप चाहते हैं जिन पे काम हो जल्दी, जो आपको लग रहा है कि नहीं हो पा रहा?
जो मैं सोच के वोट करना चाह रहा हूँ बेसिकली अगर आईटी सेक्टर में जस्ट डेवलपमेंट ही नहीं, उन like funding and development, like अगर इफ़ जो प्रोसेसर मैन्युफैक्चरिंग है वो चाइना में है बेसिकली, अगर वो इंडिया में आती है it will basically a boom in India, everything will go like cheap, सारी चीज़ें सस्ती हो जाएंगी, या फ़ोन्स, I mean हम वो प्रोसेसर हर जगह इस्तेमाल करते हैं।
मतलब आप इन्फ्लेशन को लेके आप चाह
या inflation and also the EVs and all, अगर हम ईवीज़ की प्रोडक्शन भी इंडिया में करते हैं, सो लाइक एक मिडिल एज मैन उस ईवीज़ को ख़रीद सकते हैं, जिसकी वजह से you know carbon dioxide के जो लाइक uh, हम पॉल्यूशंस है वो कम नीचे आएंगे। बट द थिंग is कि EVs are expensive now, so these are the things जिन पे मैं फोकस करना चाहूँगा।
बिल्कुल, तो यहाँ पर यहाँ पर एक और स्टूडेंट मौजूद है, आप बताइए ना क्या नाम?
या।
संभव।
संभव, आप किन मुद्दों पर वोट करेंगे इस बार?
मैम एक्चुअली मुद्दे कोई एक फ़िक्स नहीं है, बट जैसे अब आप देखो पहले new pension scheme, old pension scheme, old pension scheme demolished by government and new pension scheme enabled by government. So like several schemes are to be are introduced, but they are introduced in such a way that कि वो इम्प्लीमेंट तो हो चुकी है बट उनका जो आउटपुट आता है वो इतना सेटिस्फैक्ट्री नहीं आता, like from a point of view of एक मिडिल क्लास पर्सन के point of view से।
मिडिल क्लास की लाइफ क्या आसान हुई है आपको लगता है?
मैम लाइफ आसान नहीं हुई है क्योंकि जिस तरह से आप देखो कि अगर सरकार ने भले ही थोड़ी पेमेंट इंक्रीज़ करी है but on the other hand वहीं तुम्हें महंगाई भी उतनी मिली, हमें महंगाई भी उतनी मिली है।
चलिए महंगाई की बात करते हैं थोड़ी सी। महंगाई को लेकर क्या महंगाई आपको लगता है बढ़ी है? आप मतलब कहीं ना कहीं क्या ये चीज़ पिंच करती है कि हर चीज़ महंगी हो रही है?
ऑफ कोर्स हर चीज़ महंगी हो रही है, लेकिन उस हिसाब से इनकम सोर्स और जो हमारी करंट इनकम है वो अंदर बाहर एक्सपोर्ट इंपोर्ट वो सब भी हो रहा है। सो बेसिक सर्वाइवल और एक्चुअली बेसिक सर्वाइवल से बेटर हमें इनकम भी मिल रही है। इन्फ्लेशन is like कि सिर्फ इंडिया में नहीं हो रहा है, वो ओवरऑल ग्लोबल इम्पैक्ट है। सो I think India उसमें काफ़ी अच्छा काम कर रही है।
आपको लगता है इंडिया अच्छा काम कर रही है?
हाँ जी, और इससे बेटर कर सकती है, लेकिन जैसे पहले सिचुएशन संभाली गई थी उस हिसाब से इस टाइम पे ज़्यादा अच्छी सिचुएशन संभाली जा रही है।
तो जो स्टूडेंट्स हैं, जो हम स्टूडेंट्स से बात कर रहे हैं, वो समझ रहे हैं कि क्या क्या पॉलिसीज़ हैं, क्या होना चाहिए, आगे उनको फ्यूचर को क्या ज़रूरत पड़ेगी। फ्यूचर की हम बात करेंगे। आपको लगता है जो अब अभी आप पढ़ाई कर रहे हो, अब जल्दी आप निकलोगे बाहर, जॉब ढूंढोगे, उसको लेकर आपको क्या लगता है, क्या किस तरह की मार्केट है, क्या आप उन सब चीज़ों से खुश हो, आपको अच्छा लग रहा है?
मतदान एक बहुत बड़ा बदलाव है और मैं जो देखती हूँ, मैं तीन लेवल्स पे इस चीज़ को देखना चाहती हूँ। अगर आगे फ्यूचर में, जैसे मैं Amity Institute of Psychology and Allied Sciences की स्टूडेंट हूँ, तो मैं ये आगे देखना चाहूँगी कि जितने भी स्कूल्स में काउंसलिंग सेक्टर्स है उसमें एक unknown counsellor without a degree ना हो, एक साइकोलॉजी की डिग्री परस्यू करके वहाँ पर बैठा हो। दो चीज़ों को जो एट प्रेजेंट है उसको मैं अप्रिशिएट करना चाहूँगी। जो इस बार प, प, परीक्षा भी चर्चा होती है उस चीज़ को मैं अप्रिशिएट करती हूँ, क्योंकि बच्चे अपने मन की बात सामने रख पाते हैं और वो बहुत उनको हेल्प करता है मेंटल लेवल पे। एंड सेकेंडली जो इस बार अप्लाई किया गया है कि बोर्ड के लिए बच्चों को और पेरेंट्स को, माता पिताओं को, सबको फ्री काउंसलिंग दी जाएगी, उस चीज़ को मैं बहुत ज़्यादा अप्रिशिएट करती हूँ। और सेकंड, मैं जो बहुत ज़्यादा उम्मीद रखती हूँ वो मैं डिसाइड इस बात पे करूँगी कि किसके मैनिफेस्टो में वो चीज़ आती है। पहला फैक्टर मुझे जो लगता है ग्राउंड लेवल इम्प्लीमेंटेशन। हम लोग बात करते हैं ग्राउंड लेवल पे एजुकेशन की, बहुत सारी योजनाएं हैं, बहुत सारी पॉलिसीज़ हैं, बट क्या वो इम्पैक्ट है? Is there any impact that we are looking for?
यानी कि पॉलिसीज़ बहुत बेहतरीन पॉलिसीज़ हैं, लेकिन उनका इम्पैक्ट, उनकी इम्प्लीमेंटेशन भी बेहतरीन तरीके से होनी चाहिए।
बीइंग एन इकोनॉमिक्स स्टूडेंट मैं ये देखती हूँ कि हमारे देश से जो पावर्टी है, जो गरीबी है, जो कि बहुत ही मेजर पॉइंट है, वो ट्वेंटी फोर्टी सेवन तक नहीं रहना चाहिए किसी भी सिटीज़न के लिए।
आपको लगता है कि एवरेज इनकम बढ़ेगी आने वाले?
बिल्कुल बढ़ेगी, बिल्कुल बढ़ेगी। हमारे प्राइम मिनिस्टर बहुत योजनाएं निकाल रहे हैं एम्प्लॉयमेंट को लेके। अगर हम पुराने हिस्टोरिकल में जाएं तो वो एम जी नरेगा 2003 में जो आई थी एम्प्लॉयमेंट को लेके, और आजकल तो वुमेन एम्पावरमेंट भी है, तो I think कि बिल्कुल होगा ऐसा ट्वेंटी फोर्टी
तो वुमेन एम्पावरमेंट पे कितना काम होना चाहिए, उसको लेकर भी हम बात करेंगे। आप बताइए कौन कौन से मुद्दे आपके लिए ज़रूरी हैं और वुमेन एम्पावरमेंट को लेकर आप क्या आप कुछ कहना चाहोगे?
जी हाँ, वुमेन एम्पावरमेंट भी बहुत एक अहम मुद्दा है जिस पे हमें ध्यान रखना चाहिए। बट सिंस अब मैं वोट करने जा रही हूँ तो मैं ज़रूर ये चीज़ देखना चाहूँगी कि जैसे अभी जो सरकार है उन्होंने जिस तरीके की पॉलिसीज़, जिस तरीके से बजट निकाला है अभी, उसके बाद भी जो हमारा एग्रीकल्चर सेक्टर जो है वो बहुत बहुत महत्वपूर्ण है, सिंस हम एक एग्रेरियन Economy कहलाते हैं। तो लेकिन हाँ, ये है कि इस बार उसमें बजट बढ़ा है द सेक्टर में, बट फिर भी ऐसी बहुत सारी चीज़ें हैं जो हमें खुद से करनी चाहिए, ना कि हम बाहर से आइडियाज़ इंपोर्ट करें। जो मेक इन इंडिया है हम उसे और थोड़ा प्रमोट कर सकते हैं।
आपको लगता है कि जो, जो भी चीज़ें हम बना रहे हैं उससे बहुत ज़्यादा हमें काबिलियत है इंडिया में, उन और चीज़ें हम बना सकते हैं और सब कुछ सब कुछ कर सकते हैं।
जी हाँ जी, हाँ जी, बिल्कुल कर सकते हैं, क्योंकि अब कितने आ, कितने सारे लोग ऑलरेडी एकजुट होके आगे बढ़ रहे हैं, तो अब जब हमने मेक इन इंडिया शुरू कर ही दिया है तो क्यों ना हम उसे उस मुकाम तक पहुंचा के लेके जाएं।
चलिए, स्टूडेंट्स जो हैं मेक इन इंडिया के बारे में समझ रहे हैं, उसकी इम्पोर्टेंस के बारे में समझ रहे हैं, और ऐसे में कुछ स्टूडेंट्स जिनसे और हम बात करेंगे। आप लोग आगे आइए, आप बताइए आप किन मुद्दों पर वोट करने वाली हैं?
जी, as a student of economics मैं ज़्यादा कनेक्टेड हूँ एजुकेशन सेक्टर में डेवलपमेंट्स देखने के लिए। I know कि India is currently plaguing with the issue of disguised unemployment, तो बहुत ही स्ट्रॉन्ग और एफिशिएंट मेजर्स लेने चाहिए ताकि इन इस इशू को बेटर किया जा सके कि हम राइट right लोगों को for the right job employ कर सकें। ऑल्सो मैंने ये भी नोटिस किया है कि even though 43% of the STEM graduates in India are females, but still ये आगे जाकर जो इंजीनियर्स, टेक्नोलॉजिस्ट और साइंटिस्ट बनते हैं, ये सिर्फ 14% फीमेल्स ही बन रही हैं। सो इवन दो बेटी बचाओ बेटी पढ़ाओ जैसी योजनाएं बहुत ज़्यादा सक्सेसफुली इंडिया में काम कर रही हैं, बट स्टिल इसके इम्प्लीमेंटेशन में थोड़ी इश्यूज़ अभी भी हैं। uh, जैसे पीएम श्री योजना और पीएम um, के और भी हमारे ऑनरेबल प्राइम मिनिस्टर ने जो भी योजनाएं एजुकेशन सेक्टर को इम्प्रूव करने के लिए निकाले हैं, उसमें I still feel कि सिर्फ capital and investment is not the main thing to be seen, rather उसके एग्जैक्ट इम्प्लीमेंटेशन एंड उस पर।
बिल्कुल, देखिए पॉलिसीज़ बहुत बन रही हैं लेकिन उनकी इम्प्लीमेंटेशन भी बहुत ज़्यादा ज़रूरी है। आप यहाँ पर आगे आइए, आप बताइए।
हाँ, तो जैसे कि उन्होंने कहा है कि पॉलिसीज़ बहुत ज़्यादा बन रही है। As an economic student I would like to more focus towards the health care. Health care में गवर्नमेंट ने इस साल बहुत कुछ किया है, जो कि बजट भी निकली हमारा इंटरिम बजट अभी फर्स्ट फरवरी को। दो मेन जो काम किया है, एक तो आपका सर्वाइकल कैंसर जो कि होता है उसको प्रिवेंट करने के लिए गवर्नमेंट ने वैक्सीनेशन दिया है नौ से चौदह साल की लड़कियों को। दूसरा, गवर्नमेंट क्या कर रही है वो है मेडिकल इंस्टीट्यूशंस को बढ़ा रही है।
जो जो वैक्सीनेशन की बात हो रही है सर्वाइकल कैंसर की, उसको लेकर भी आ, आ, ये बात कही गई है, लेकिन इम्प्लीमेंटेशन को लेकर बहुत सारे ये स्टूडेंट सवाल पूछ रहे हैं। आप
मेरे हिसाब से बहुत ज़्यादा इम्प्लीमेंटेशन हुई है मेरे डिपार्टमेंट में, that is psychology. Being a psychology student मेरे लिए सबसे बड़ी बात है सुसाइड रेट कम करना। आज की जनरेशन में बहुत ज़्यादा सुसाइड के चांसेस होते जा रहे हैं क्योंकि कंपटीशन बढ़ रहा है, जिसकी वजह से बहुत देखा गया है कि सुसाइड हुए हैं इस साल भी। बट पहले से अवेयरनेस क्योंकि बढ़ी है, इसकी वजह से लोग जाके बात कर रहे हैं, खुल के बात कर रहे हैं।
हम्म हम्म
खुल के बात करने की वजह से बहुत सारी चीज़ें बहुत डेवलप हुई है, चेंज हुई है, जिसकी वजह से मैं इस सरकार से खुश हूँ। तो मैं यही देखूँगी कि मेरे सेक्टर में क्या डेवलपमेंट हो रही है, क्योंकि बिना साइकोलॉजी के, बिना आपके दिमाग के आप कुछ नहीं कर सकते।
बिल्कुल, तो यहाँ पर बहुत सारे स्टूडेंट्स हैं अलग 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 डिपार्टमेंट से जो हमको बता रहे हैं। आप बताइए।
नमस्कार, जैसे कि हमने बात की कि भारत की जैसे मानसिक स्वास्थ्य प्रणाली है या नई शिक्षा प्रणाली है, काफ़ी सराहनीय पॉलिसी वर्क हुआ है और इसे एजुकेशन तक देश का युवा लेके जाएगा। देश के प्रोफेशनल, देश का युवा ना ही सिर्फ हमारी सोच से, ना ही सिर्फ हमारे कार्यों से, बल्कि हमारे मत से भी। एमिटी यूनिवर्सिटी में हमेशा से हमारा नारा रहा है interdisciplinary studies, which means कि हर एक कार्य कार्य प्रणाली में हम अपना ध्यान देते हैं, उसके बारे में जानते हैं जितना जान सकते हैं, जो एक काफ़ी अच्छा शिफ्ट है जो मैंने ऑब्जर्व किया है। और मेरे हिसाब से ऐसे ही इंटरडिसिप्लिनरी स्टडीज़, इंटीग्रेशन, कोलैबोरेशन, इन चीज़ों से और practical work doing, job doing attitude से हम अपने देश को उस एग्जीक्यूशन लेवल तक ले जा पाएंगे।
बिल्कुल, तो यहाँ पर बहुत सारे स्टूडेंट से मैंने बात की है, बहुत ही इंटरेस्टिंग ये बातचीत रही। स्टूडेंट समझ रहे हैं, पॉलिसीज़ को समझ रहे हैं और इनको पता है कि क्या सोच समझ के किन चीज़ों को लेकर उनको वोट देना है। तो लगातार हमने स्टूडेंट से बात की और जाना कि फर्स्ट टाइम वोटर्स क्या सोच रहे हैं। तो श्रेष्ठ भारत में अभी के लिए बस इतना ही। तो एमिटी यूनिवर्सिटी में मौजूद है और यहाँ पर हमने स्टूडेंट से बात की जो कि जानते हैं कि क्या सोच समझ के वोट वो करने वाले हैं। यहाँ पे स्टूडेंट्स मुझे मिले कुछ जो कि म्यूज़िक में काफ़ी शौक़ रखते हैं, उनसे भी हम पूछेंगे क्या इस बार आप वोट करोगे?
हाँ हाँ, इस बार वोट करेंगे।
और आप इस बार वोट करोगे?
हाँ जी।
आपका नाम क्या है?
दक्ष।
दक्ष, क्या समझते हो कि कितना इम्पोर्टेंस है वोट करना?
जी बिल्कुल।
तो इस बार आप वोट पक्का करने वाले हो?
लाइक फर्स्ट टाइम है तो न्यू एक्सपीरियंस होगा तो ज़रूर करना चाहूँगा।
तो आप अपने आप सोच समझ के वोट करोगे या फिर घर वाले बोल देंगे इसको वोट कर दो?
अपने आप अपने आप करूँगा। जी, जैसे मैं अभी लाइक राम मंदिर में मैं जनरली अभी राम मंदिर होकर आया था एंड I love कि बीजेपी ने क्या करा है। और एजुकेशन सेक्टर के मैं हिसाब से नहीं जाऊंगा क्योंकि एजुकेशन सेक्टर में उनका ज़्यादा काम नहीं है, बट देश के उस विकास के हिसाब से बीजेपी ने बहुत काम करा है, तो मेरा वोट प्रॉबेबली बीजेपी की तरफ ही जाएगा।
बिल्कुल, तो चलिए फिर आ, आ, क्या आप हमें सुनाना चाहेंगे कुछ अच्छे से म्यूज़िक के साथ हम आ, यहाँ पर अलविदा कहना चाहेंगे।
सुन जरा मेरे पास आ, अब बैठे हैं हम भी यहाँ दिल के दरमियाँ, बारिशें हैं बारिशें हैं तेरी ही बातों पे मैंने सजा ली है दुनिया यहाँ दिल के दरमियाँ, बारिशें हैं बारिशें।
अब तू आती है बुलाती है, बिस्तर से यूं गिराती है कि सोऊं मैं बाहों में बस तेरी ही। जब बारिशें बरसती हैं, पागल जैसे थिरकती हैं, तुम जैसी हो बस वैसी ही रहो।
Shreshth Bharat पर खबरों से जुड़े रहने के लिए चैनल को सब्सक्राइब करें, बेल आइकन दबाएं और देखते रहें Shreshth Bharat.